Hello everyone, welcome to my channel Hindi tarot deck triple two. मैं हूँ पल्लवी। कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ पिकअप पाइल रीडिंग, ठीक है ना, pick a card reading. तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं sai baba के कार्ड्स, और आपको पता ही है कि अब आज थर्सडे है तो sai baba के गाइडेंस भी हम देखते हैं ज़रूर, ठीक है ना। तो आज हम देखते हैं कि sai baba हमको क्या कहना चाहते हैं, क्या मैसेजेस देना चाहते हैं, क्या गाइड करना चाहते हैं। तो आज हम उन्हीं के लिए के कार्ड्स यहाँ पर पढ़ेंगे। तो यहाँ पर गाइस आपकी कोई भी सिचुएशन हो सकती है, आपके रिलेशनशिप को लेकर, आपके कैरियर को लेकर कोई भी सिचुएशन हो सकती है, क्योंकि हाँ यहाँ पर सिर्फ आज हम बाबा के गाइडेंस पढ़ेंगे कि बाबा आपसे क्या कहना चाहते हैं। ये वीडियो मैरिड और अनमैरिड कोई भी पर्सन देख सकता है, ठीक है ना, ऐसा कोई भी बाउंडेशन नहीं है। और ये रीडिंग हमेशा timeless होती है, क्योंकि बाबा जो गाइड कर रहे हैं ना आपको, तो वो आपके इन फ्यूचर कभी भी काम आ सकता है। तो ये हमेशा timeless की रीडिंग ही होती है, जो sai baba की मैं जितने भी गाइडेंस वाली वीडियोस डाल रही हूँ। एंड सेकंड थिंग गाइज, एक general reading होती है, तो हो सकता है ये आपसे हंड्रेड परसेंट रेजोनेट करे या ना करे, ठीक है ना। और यहाँ पर मैं बाबा के मैसेजेस पढ़ रही हूँ, तो ये आपकी सिचुएशन से हो सकता है मैच करे भी या ना भी करे। और मैं जैसे बोल रही हूँ ना, तो क्योंकि मैं खुद एक लड़की हूँ, तो हो सकता है कुछ मैं एज अ अपने हिसाब से बोलूँ, तो आपको जैसे अपने हिसाब से लगे ना, आप उसी हिसाब से लीजिएगा, ठीक है ना गाइस। मैं आप लोगों के सामने ही शफल करूंगी यहाँ पे कार्ड्स। यहाँ पे आप लोगों के सामने तीन बुद्धास रखे हैं, green Buddha, red Buddha and yellow Buddha. So guys, यहाँ पर तीनों बुद्धा में आप जिस भी बुद्धा से, जिस भी कलर से, जिस भी पाइल नंबर से अट्रैक्ट हो रहे हैं ना, उसे ही सेलेक्ट कीजिएगा। अगर आपको पाइल सेलेक्ट करने में आग मतलब कुछ प्रॉब्लम हो रही है ना, तो आप वीडियो को पॉज करके अपने जित जो भी प्रॉब्लम है ना उसके बारे में सोचकर आंख बंद करके सोचें और फिर आंख खोलकर देखें, ठीक है ना। अगर आपको जो, जो भी बुद्धा ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा हो, जो भी पाइल नंबर आपको ज़्यादा अट्रैक्ट कर रही हो, आप उसे ही सेलेक्ट कीजिएगा, ठीक है ना। और हो सकता है ये आपसे रेजोनेट करे या हो सकता है ना भी करे, तो आप दो भी बुद्धा चूज कर सकते हो, दो भी रीडिंग देख सकते हो और तीन भी रीडिंग देख सकते हो, ठीक है ना। और गाइस आप, मैं यहाँ पे टाइम स्टैम्प्स भी आप लोगों को दे दूंगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगी एंड कमेंट बॉक्स में भी दे दूंगी, ताकि आप आसानी से अपनी चूज़ की हुई पाइल पे पहुंच सकें। एंड गाइस यहाँ पर पाइल जो है टाइम के अकॉर्डिंग भी अगर आप चूज़ करें तो इसमें भी कोई बाउंडेशन नहीं है, ठीक है ना। तो यहाँ पर इंट्यूशंस को आपको फॉलो करना है, हमेशा पॉजिटिव रहना है, ठीक है ना। ये तो मैं आपसे हमेशा ही कहती हूँ और हमेशा प्रे करते रहना है। तो चलिए हम फर्स्ट बुद्धा से स्टार्ट करते हैं, फर्स्ट ग्रीन बुद्धा से, जिस जिन्होंने ये first pile green Buddha select की है उनसे स्टार्ट करते हैं, ठीक है ना।
और अगर आपको मेरी ये रीडिंग अच्छी लगती है ना तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है ना। ये मेरे लिए ग्रेटिट्यूड होगा आपकी साइड से। आप मुझे ग्रेट आप मुझे मेरे इस चैनल को प्रमोट करेंगे तो ये मेरे लिए, मेरे को एक तरह से आपकी साइड से ग्रेटिट्यूड होगा, एक थैंक्स कहने का एक समझिए एक माध्यम होगा, ठीक है ना। चलिए हम कार्ड्स निकालते हैं। ओम अनंत कोटि राजाधिराज योगीराज पर ब्रह्म श्री सच्चिदानंद साई गुरु महाराज की जय। ओम साई नमो नमः, श्री साई नमो नमः, जय जय साई नमो नमः, सतगुरु साई नमो नमः। ओम साई नमो नमः, श्री साई नमो नमः, जय जय साई नमो नमः, सतगुरु साई नमो नमः। ओम साई नमो नमः, श्री साई नमो नमः, जय जय साई नमो नमः, सतगुरु साई नमो नमः। ओम साई नमो नमः, श्री साई नमो नमः, जय जय साई नमो नमः, सतगुरु साई नमो नमः। ओम साई नमो नमः। <clears throat> चलिए फर्स्ट पाइल जिन्होंने ये ग्रीन बुद्धा सेलेक्ट किया है उनकी क्या रीडिंग आती है, उनसे बाबा क्या कहना चाहते हैं। फर्स्ट आया है आपका उत्सव। <clears throat> खुश खबर, उत्सव मनाने का समय आ गया है। Very nice pile number one. आप लोगों के लिए बाबा कह रहे हैं कि आपकी लाइफ में खुशियाँ आने वाली हैं, ठीक है ना। तो आपको अब हैप्पी रहना चाहिए, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि आप इस उत्सव के लिए ही वेट करते रहें। बाबा आपसे कह रहे हैं कि खुश खुशी के दिन आ गए हैं, आपको अब खुश रहना है। जितना रोना था, जितना धोना था ना, बहुत हो गया, बहुत सैड हो गए हो, अब आपको सिर्फ और सिर्फ खुश रहना है, ठीक है ना। उत्सव मनाने मनाना है आपको। फिर उसके बाद है कर्म। कर्म कार्य कारण भाव है, सजा नहीं है। तो बाबा ने आपसे ये बोला है, <clears throat> ये गाइड कर रहे हैं बाबा कि आपके साथ जो भी हुआ ना वो आपके कर्म की वजह से हुआ है। मतलब आपको कोई पनिशमेंट नहीं दिया जा रहा है कि आप जैसे बहुत से सैड होते हैं ना तो वो बोलते हैं कि मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, मैं मेरे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है, इस टाइप से बोलते हैं ना। तो बाबा बोल रहे हैं कि ये आपके, आपने हो सकता है पास्ट में कुछ अच्छे कर्म नहीं करे हो तो उसका पूरा करने के लिए ही ये आपके साथ हो रहा है, ये आपको कोई पनिशमेंट नहीं दिया जा रहा है। और अगर आप इन कर्मों को इस जन्म में नहीं पूरा करोगे ना तो फिर वो नेक्स्ट जन्म में आपको करना पड़ेगा। तो इससे बेटर है आप ये जितने भी आपके सामने प्रॉब्लम्स आ रही हैं, जितना भी ये आप सैड हो रहे हो ना, इसी जन्म में इसी टाइम आप ये पूरा कर दो ताकि आपको आगे ना इसको फेस करना पड़े। और ये आपके लिए सजा नहीं है, ये तो आपके साथ बाबा बता रहे हैं आपको एक तरह से अपने कर्मों को आप भुगत रहे हैं आप, ठीक है ना। तीसरा बाबा बोल रहे हैं स्वेच्छा को स्वयं को स्वेच्छा से बाबा को सौंप दीजिए, अपनी अभिलाषित कहानी को नहीं, ठीक है ना। तो बाबा आपसे बोल रहे हैं कि आप मुझे सरेंडर कर दो, अपने आप को, अपनी, अपने आप को बस मुझे सरेंडर कर दो, मैं इस सिचुएशन को डील करूँगा, ठीक है ना। अपनी किसी भी कहानी को नहीं कि बाबा उसने मेरे साथ ऐसा करा, बाबा उसने मेरे को ये करा, अपने गॉड को सिर्फ अपने आप को सौंपो कि मैं आपकी, आप मुझे देखिए, आप मेरा ध्यान रखिए, आप ही करता धरता है और आप ही बस अब मुझे देखिए, मैंने तो अपने आप की भी चिंता करनी छोड़ दी है, ठीक है ना। तो बाबा आपसे ये कह रहे हैं स्वेच्छा से सौंप दीजिए, किसी के दबाव में आके कि तुम, जैसे बहुत से लोग एडवाइस देते हैं ना बुरे वक्त में, तुम बाबा पे ध्यान दो, तुम अपने गॉड पे ध्यान दो, ऐसा नहीं करना है। अपने दिल से जब आपको इंट्यूशनली लगे ना कि हाँ मुझे अब अपने गॉड को मैं अपनी सिचुएशन को सौंप देती हूँ या देता हूँ, तभी आप सौंपिए, किसी के कहने में आकर नहीं सौंपना है आपको, ठीक है ना। फिर उसके बाद बोलते हैं बाबा भरोसा, धैर्य रखिए, धीरज धरिए, आपके पास उत्तर ना हो तब भी इंतज़ार कीजिए और भरोसा रखिए। तो देखिए ये तो हमें सबको पता है हम यहाँ क्यों आए हैं इस वर्ल्ड में, इस tarot वर्ल्ड में हम क्यों आए हैं, क्योंकि हमें हमारी प्रॉब्लम्स का ना सॉल्यूशन नहीं पता, हमें नहीं पता कि फ्यूचर में क्या होने वाला है, ठीक है ना। और बाबा आपसे कह रहे हैं कि आप भरोसा रखो, इस सिचुएशन पे भरोसा रखो, मैं हूँ आपके साथ, धीरज धरो, क्योंकि बाबा हमेशा आपको सिखाते हैं ना, श्रद्धा रखो और सबूरी रखो, सब्र रखो, सब्र करना सिखा रहे हैं बाबा। और आप इस चीज़ को ना फील भी करोगे, आज नहीं हो सकता है छः महीने बाद, नौ महीने बाद, बारह महीने बाद ना आप इस चीज़ को फील भी करोगे कि आपने इस दर्द से पेशेंस करना तो ज़रूर सीखा है। कुछ भी ना सीखा हो तो सिर्फ एक एक चीज़ आपने बहुत इंपॉर्टेंट सीखी है, पेशेंस करना। अगर आप अपने पार्टनर का वेट भी कर रहे हैं ना तो आपने सीखा, पेशेंस करना सीखा। तो बाबा आपसे यही बोल रहे हैं। और पेशेंस करना जिसे आ गया ना उसने दुनिया जीत ली, आप ये समझिए। तभी तो बाबा आपसे कह रहे हैं उत्सव मनाने का टाइम आ गया है। हो सकता है आपने पेशेंस करना सीख लिया हो जो कि पास्ट में आपके पास नहीं था। बाबा आपसे बोल रहे हैं पशु पशु पक्षियों के प्रति दया भाव रखिए, उन्हें अन्न दीजिए। देखिए कितना ब्यूटीफुल मैसेज है, बाबा आपसे क्या कह रहे हैं। आपके घर में खाना बन रहा है, एक रोटी आप पशु पक्षियों को भी देंगे, आपको आपका ही भला होगा इससे, ठीक है ना। आप मतलब बाबा ना कहते हैं ना कि आपने किसी पशु पक्षी को खिलाया यानी कि मुझे प्रसाद दिया आपने, तो कितना ब्यूटीफुल बाबा मैसेज कर रहे हैं। बाबा तक पहुंचने का एक इतना ब्यूटीफुल रास्ता है आपके पास। आप किसी भी रास्ते पे चलते हुए डॉगी को या कुछ भी आप छोटा मोटा, इवन आप पाँच रुपए का बिस्किट का पैकेट भी खिलाएंगे ना, ये नहीं मैं आपको बोल रही हूँ कि आप घर पे जाके पराठा बनाइए, रोटी बनाइए, ऐसा नहीं है। बाबा आपसे सिर्फ बोल रहे हैं कि उनके प्रति दया भाव रखिए। आप छोटा सा कुछ भी लेकर उसको खिलाएंगे ना तो बाबा तक पहुँचने का रास्ता होगा, आपको आपके गॉड तक पहुँचने का एक सुंदर सा रास्ता मिलेगा। तीसरा बाबा बोल रहे हैं आप ब्रह्मांड हैं, अहम ब्रह्मास्मि, अपने भीतर के ब्रह्मांड को तलाश कीजिए। देखिए तभी तो सब कहते हैं ना, आप खुद ही ब्रह्मांड हैं, मतलब आप अपनी विशेष जो है ना अपने आप से ही मांग सकते हैं। वो कैसे? मैनिफेस्ट करके। तो आप अपने आप को सिर्फ पॉजिटिव रखिए, जो मैं आपसे हमेशा कहती आई हूँ कि पॉजिटिव रहिए, प्रे करते रहिए, डू ग्रेटिट्यूड। तो यही बाबा आपसे बोल रहे हैं कि ग्रेटिट्यूड करिए, अपने आप ही ब्रह्मांड समझिए, अपने आप ही को पूरा कीजिए, ठीक है ना। आपकी विशेष तो आपके अंदर ही हैं। आप अगर खुश होना चाहते हो ना तो आप अपने आप से ही खुश हो सकते हो, कोई आकर आपको खुश नहीं कर सकता। सेम आपको अगर दुख हो रहा है ना, दुखी हो आप, मान लो सिचुएशन को लेके, कोई भी सिचुएशन, अगर आप दुखी हो ना, कोई और आके आपको दुखी नहीं कर सकता, ठीक है ना। आप अपने मन से खुद से ही दुखी हो। तो बाबा आपसे यही बोल रहे हैं, आप खुद ही ब्रह्मांड हो, आप अपने आप को खुद ही हैंडल करोगे, ठीक है। एंड लास्ट नॉट लीस्ट, बाबा आपसे बोल रहे हैं आप अकेले नहीं हैं, मैं सदा आपके साथ हूँ, हर स्थिति में साथ हूँ। देखिए ना, बाबा आपके साथ है तो, तो फिर कोई प्रॉब्लम ही नहीं है गाइस। तो आपसे बाबा कह रहे हैं आप अकेले बिल्कुल भी नहीं हैं, आप किसी और को क्यों देख रहे हैं जब मैं हूँ आपके साथ। आपको एक बात पता होगी ना, जब अर्जुन और कौरवों में, पांडव और कौरवों में भगवान को भगवान को तो पांडवों ने चूज़ किया था और कौरवों ने उनकी सारी सेना को चूज़ किया था। आप सोचे ना फिर भी कौन जीता, भगवान जीते ना। तो बाबा आपसे यही कह रहे हैं कि आप, मैं आपके साथ हूँ, आपके पास खड़ा हूँ, तो आप औरों को क्यों ढूंढ रहे हो। आप जो आप जो आपका आपके लिए ऑनेस्ट ही नहीं है, आप उसको क्यों ढूंढ रहे हो। मैं तो आपके प्रति ऑनेस्ट हूँ ना, ठीक है ना। मेरे सामने आपको कोई जजमेंट, मैं आपको ना जज कर रहा हूँ ना कोई जजमेंट की ज़रूरत है मेरे सामने, बस मुझे अपने आप को सरेंडर करना है, ठीक है ना। इतना ब्यूटीफुल मैसेज आया है, इतने प्यारे गाइडेंस आए हैं। Pile number one, I am very happy for you. So जिन्होंने ये फर्स्ट पाइल, ये ग्रीन पाइल चूज़ करी थी, उनकी थी ये रीडिंग। अगर आपको मेरी मेरी ये रीडिंग पसंद आती है तो मेरे इस चैनल को प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। और आपको मेरे चैनल का नाम तो पता ही होगा, Hindi tarot deck triple two. Bye bye. Hello pile number two. So जिन्होंने ये रेड बुद्धा चूज़ किया है, पाइल नंबर टू चूज़ किया है, उनकी रीडिंग करते हैं स्टार्ट। अनंत कोटि राजाधिराज योगी राज पर ब्रह्म श्री सच्चिदानंद साई गुरु महाराज की जय, ठीक है ना। ओम साई नमो नमः, श्री साई नमो नमः, जय जय साई नमो नमः, सतगुरु साई नमो नमः। ओम साई नमो नमः, श्री साई नमो नमः, जय जय साई नमो नमः, सतगुरु साई नमो नमः। ओम साई नमो नमः, श्री साई नमो नमः, जय जय साई नमो नमः।
सतगुरु साई नमो नमः, ओम साई नमो नमः, श्री साई नमो नमः, जय जय साई नमो नमः, सतगुरु साई नमो नमः। तो आइए पाइल नंबर टू, बाबा आपको क्या गाइड करना चाहते हैं, आपके गॉड आपको क्या गाइड करना चाहते हैं। तो फर्स्ट मैसेज वो आपको कहना चाहते हैं मालिक की मर्जी। आपके साथ जो भी हो रहा है वह मालिक की मर्जी से हो रहा है, मुस्कुराते हुए उसमें से गुजर जाइए। तो इसमें बाबा आपसे बोल रहे हैं कि आप इस सिचुएशन, जो भी आपके साथ सिचुएशन है, चाहे कैरियर को, जॉब को लेकर हो, बिजनेस को लेकर हो, रिलेशनशिप को लेकर हो, मैरिज को लेकर हो, किसी भी चीज़ के लिए ना, जो भी आपके साथ हो रहा है ना, वो मालिक की मर्जी से हो रहा है। कहता है ना कि, कहते हैं ना बहुत से लोग को, को आपने कहते भी सुना होगा कि हमारे साथ ये क्या हो रहा है, तो कोई दूसरा कहता है भगवान की मर्जी है इस वजह से हो रहा है। तो यही बाबा आप कह रहे हैं कि आपके साथ जो भी हो रहा है ना वो मेरी मर्जी से हो रहा है, बस आपको यहाँ पर मुस्कुराते हुए गुजर जाना है। क्योंकि कहते हैं ना कि भगवान भी परीक्षा लेते हैं, तो शायद आपकी परीक्षा ही चल रही है इस सिचुएशन को लेकर, और यही बाबा देखना चाहते हैं कि आप इस परीक्षा को पास कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं, ठीक है ना। तो ये मालिक की ही मर्जी है। दूसरा बाबा कहते हैं अनासक्ति। अनासक्ति का अर्थ यह कदापि नहीं कि आप लोगों से या परिस्थितियों से भागे, केवल इसका ध्यान रहे कि वो आपके नियंत्रण नियंत्रित ना कर पाए, आपको नियंत्रित ना कर पाए। तो बाबा आपसे कह रहे हैं कि आपको मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आप अपनी, जैसे मान लो आप सैड हो तो आप उस सिचुएशन से भागो, उसको छोड़कर भागो, ठीक है ना। ये नहीं कह रहे हैं बाबा, वही आपकी परीक्षा ले रहे हैं ना बाबा, तो वो आपसे कह रहे हैं आपको इसे डील करना है, ठीक है ना। इसको आपको कैसे डील करना है, यही इसी चीज़ की तो मैं परीक्षा ले रहा हूँ। आपको इसका ध्यान रहना है कि आपको कोई और नियंत्रित ना कर पाए, ठीक है ना। अगर मान लो सपोज कहते हैं ना कि हम उस बहुत ज़्यादा नीडी हो रहे हो, आप किसी चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हो रहे हो, कोई मान लो आपका कोई रिलेशनशिप ही है और आप उसे लेकर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हो रहे हो, तो बाबा यही कह रहे हैं कि आप वहाँ पे उस बंदे की या उस बंदी की के कंट्रोल में हो कहीं ना कहीं, और आपको उस कंट्रोल से बाहर निकलना है, ठीक है ना। तो बाबा आपको यही समझा रहे हैं, उससे आप आपको ये जो मैं परीक्षा ले रहा हूँ वो इसी चीज़ की ले रहा हूँ कि आप दूसरे के कंट्रोल से निकलो, अपने आप सेल्फ डिपेंडेंट बनो, ना कि डिपेंडेंट बनो, ठीक है ना, इंडिपेंडेंट बनो। आपसे बाबा यही कहना चाहते हैं। तो उस तीसरा है तीन सी, अपनी स्मृतियों, परेशानियों को और चिंताओं को छांटे, निर्मल कीजिए और शुद्ध कीजिए, ठीक है। ये तो मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ गाइस, जिन्होंने मेरी पहली रीडिंग देखी होगी sai baba गाइडेंस की, तो उन्हें भी पता होगा मैं हमेशा बोलती हूँ कि बाबा आपसे यही बोलते हैं कि आपको जितनी भी नेगेटिविटी है ना वो हटानी होगी, और उसके लिए मैंने आपको एक सिंपल सा मेथड बताया है कि आप एक पेपर और एक पेंसिल लें, पेन नहीं पेंसिल लें, ठीक है ना। उस पर जितनी भी आपकी चिंताएं हैं, जितना भी डर है, जितना भी आपको की परेशानियां हैं ना, सबको लिख डालिए, ठीक है ना।
सबको लिख डालिए, बिल्कुल एकांत में बैठकर ध्यान रखिए कि कोई आपको डिस्टर्ब ना करे, सबको लिख डालिए और सबको फिर उसके बाद इरेज कर दीजिए, ठीक है। और उसको इरेज करने के बाद उस पेपर को आप जला दीजिए और आपकी सारी परेशानियां, चिंताएं सब आपकी हट जाएंगी, मतलब हट जाएंगी, ऐसा आपके माइंड से हट जाएंगी वो चीज़ें। एक बार में नहीं हुआ दो बार कीजिए, दो बार नहीं हुआ तीन बार कीजिए, तीन बार नहीं हुआ महीना भर भी लगाना आप कीजिए, ठीक है ना। लेकिन आप ऐसा बिल्कुल कीजिए, देखना धीरे धीरे आपको यही नहीं याद रहेगा कि आप किस चीज़ के लिए परेशान थे। फिर बाबा आपसे बोलते हैं माध्यम, आप मेरे कार्य का माध्यम हो, मैं आपके, आपको मेरे कार्य का माध्यम बनाता हूँ, तो ठीक है ना। तो बाबा आपसे बोलना चाहते हैं कि आपके साथ जो कुछ भी हो रहा है ना वो बाबा की वजह से हो रहा है, ठीक है ना। उन्होंने आपको माध्यम बनाया है किसी और के साथ उसका कर्मा, ताकि उसका जो कर्मा है उसको उससे वो डील कर सके, ठीक है ना। आप ये मत सोचिए कि मेरे साथ बुरा हो रहा है, आप आपको माध्यम बनाया है बेसिकली बाबा ने कि आप उस बंदे को लेसन सिखा सको, ठीक है ना। फिर उसके बाद आता है धारणाएं ना बनाइए, धारणाओं तथा अनुमानों से आपका मन मुक्त रखिए। तो हो सकता है आप बहुत ज़्यादा एज्यूम करके चल रहे हो, बहुत ज़्यादा अजम्पशंस लगा रहे हो कि मेरे उसके साथ होगा, उसके साथ होगा, उसका कैरियर अच्छा हो रहा है, ऐसा हो रहा है। हो सकता है उसके साथ भी ना हो रहा हो। हर किसी की लाइफ में कोई ना कोई चैलेंजेस, कोई ना कोई दुख होता ही है, ठीक है ना। तो आप यहाँ पर कोई भी धारणाएं, कोई भी अजम्पशंस ना बनाएं, उनसे अपने माइंड को मुक्त रखिए। फिर बाबा आपको बोलते हैं टालना, अपने दुख दर्द की चर्चा कम कीजिए या ना करें, अपनी चेतना में उन्हें स्थान ना दीजिए। देखिए मुझे कहीं ना कहीं ये लग रहा है कि ना आप बहुत ज़्यादा नेगेटिव सोच रहे हैं, बहुत ज़्यादा चीज़ों को ना बार बार सोच रहे हैं, दूसरों से, दूसरों से उस चीज़ का ना डिस्कशन कर रहे हैं और उस चक्कर में क्या हो रहा है, आप उन्हीं चीज़ों को डायरेक्टली और इनडायरेक्टली मैनिफेस्ट कर रहे हैं। तभी बाबा आपसे तीन तीन बार आपसे यही बात कह रहे हैं कि अपने दुख दर्द की चर्चा कम कीजिए, अपने कोई धारणाएं अपने माइंड में भी मत बनाइए और जितने भी आपकी चिंताएं दर्द है ना उन सबको आप कट आउट कर दीजिए। तो कहीं ना कहीं आपसे आप शायद नेगेटिव हो रहे हैं, उस सिचुएशन को बार बार अपने माइंड में रिपीट कर रहे हैं जो आपके साथ चल रहा है। हो सकता है अगर आपकी जॉब भी नहीं लग रही है ना तो आप बार बार उस चीज़ को बोल रहे हैं मेरी जॉब नहीं लग रही है यार, मेरी जॉब नहीं लग रही है, तो वो आप कहीं ना कहीं मैनिफेस्ट कर रहे हो। तो वही बाबा बोल रहे हैं उसको मत कीजिए, ठीक है ना। यहाँ पे आपको यही बार बार यही यही समझाया जा रहा है। फिर बाबा आपको बोलते हैं कस्में और वचन, आपके या आपके परिवार ने दिए हुए वचन हर कीमत पर पूरा करें। देखिए ऐसा होता है ना कि जब हम छोटे होते हैं तो हम बोलते हैं कि हम ऐसा करेंगे, हम वैसा करेंगे, काफ़ी सारी चीज़ें हम बोलते हैं, लेकिन बड़ा होते होते हम अपनी लाइफ में इतना ज़्यादा बिजी हो जाते हैं या इतने ज़्यादा दुख दर्दों में घिर जाते हैं ना कि हम यही भूल जाते हैं कि हमने अपने फैमिली के लिए हमें क्या करना है, ठीक है ना। तो आप उस चीज़ को अपने माइंड से निकाल कर अपनी फैमिली के लिए जो आप कर सकते हैं ना वो कीजिएगा, ठीक है ना। तो यहीं पे आपको बाबा गाइड कर रहे हैं। तो ये थी पाइल नंबर टू जिसे जिन्होंने ये रेड बुद्धा चूज़ किया था।
अगर आपको मेरी ये रीडिंग पसंद आती है तो प्लीज़ मुझे बताइएगा और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। एंड मेरा, मेरे चैनल का नाम तो आपको पता ही है, hinditarotdeck222। Bye bye. आते हैं पाइल नंबर थ्री, जिन्होंने ये येलो बुद्धा सेलेक्ट किया था, उनकी रीडिंग, ठीक है ना। ओम अनंत कोटि राजाधिराज योगी राज पर ब्रह्म श्री सच्चिदानंद साईनाथ महाराज की जय। ओम साई नमो नमः, श्री साई नमो नमः, जय जय साई नमो नमः, सतगुरु साई नमो नमः। ओम साई नमो नमः, श्री साई नमो नमः, जय जय साई नमो नमः, सतगुरु साई नमो नमः। ओम साई नमो नमः, श्री साई नमो नमः, जय जय साई नमो नमः, सतगुरु साई नमो नमः। चलिए पाइल नंबर थ्री, आपको बाबा क्या गाइडेंस देना चाहते हैं। पहला, वर्तमान में जीना है, कल भ्रांति है, केवल आज मौजूद है। तो आप हो सकता है पास्ट और फ्यूचर को लेकर काफ़ी चिंतित है, काफ़ी अपने माइंड में सोच रहे हैं, या तो आप पास्ट को लेकर बहुत ज़्यादा घिरे हुए हैं कि मेरे पास में मेरे साथ ऐसा हुआ, मैं इतना दुख में था, मैं इतना दर्द में, इतना तकलीफ़ में था, और या फिर आप फ्यूचर को लेकर बहुत ज़्यादा चिंतित हो रहे हैं कि आ, मेरे मैं मेरा फ्यूचर कैसा होगा, मैं कैसे फ्यूचर में मैं क्या करूँगा, उस टाइप से, ठीक है ना। तो बाबा आपको बोल रहे हैं ना आप कल का सोचिए, ना आप मतलब आप ना येस्टरडे सोचिए ना टुमारो सोचिए, आप केवल आज में जिए, ठीक है ना, आपको ये बोल रहे हैं। दूसरा बाबा बोल रहे हैं धुनी, आपकी चिंताएं, डर, गुस्सा, दर्द, ईर्ष्या और आपकी बीमारियां मेरी धुनी में जला दीजिए। तो बाबा आपसे यही बोल रहे हैं, जितना भी दुख दर्द, जितनी भी परेशानी आए ना, सब एक पेपर पे लिख डालिए और सब एक धुनी में जला दीजिए, ठीक है ना। धुनी के लिए शिरडी जाना ही इम्पॉर्टेंट नहीं होता है, घर पे भी आप एक आ, मतलब अपने आप जो भी आपके मन में सोच है ना, बाबा का नाम लेकर उसे जला दीजिए उस पेपर को, वो भी आपकी चिंताएं और डर, गुस्सा, दर्द, ईर्ष्या, ये सब चीज़ों को ना हटा देगा, ठीक है ना। फिर उसके बाद है उदी की ताकत, मेरे द्वारा दी गई उदी आपके सभी भावनिक तथा शारीरिक व्याधियों को स्वस्थ करेगी। तो बाबा आपसे बोल रहे हैं, हो सकता है ना आपको हीलिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो, आप मेंटली ज़्यादा डिस्टर्ब हो रहे हो, किसी चीज़ को लेकर आप बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हो, आप मेरे ख्याल से अपना पास्ट को लेकर बहुत ज़्यादा चिंता में हो, तभी आपको तीन तीन बार बाबा ने यही बोला है कि आप कल के कल में मत जियो, आप अपनी जितनी भी परेशानियां हैं ना सब धुनी में जला दो और मेरे द्वारा जो दी गई उदी है आप उसका यूज़ करो, ठीक है ना। तो बाबा आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, आपके साथ पास्ट में लेकर जो कुछ भी हुआ है ना उसको लेकर आप इतना ज़्यादा चिंतित हो रहे हैं, इसीलिए बाबा आपको बार बार यही चीज़ समझा रहे हैं, ठीक है ना। और उदी के लिए भी आपको कुछ नहीं करना है, अगरबत्ती का अगर राख भी होती है ना, आप उसे भी अपने माथे पर बाबा का नाम लेकर लगाएंगे ना तो आपकी सारी चिंताएं दूर हो जाएंगी। फिर उसके बाद है दैवी समय, परेशान ना हो, व्याकुल ना हो, जो आपका है वह आपका निश्चित प्राप्त हो जाएगा।
आप बहुत ज़्यादा चिंतित हैं पाइल नंबर थ्री। मेरे को यही लग रहा है कि आप बहुत ज़्यादा चिंतित हैं और बाबा ने भी आपको बोला है कि आप परेशान बिल्कुल ना हो, व्याकुल ना हो। अगर वो आपका है ना तो वो आपको ही मिलेगा, चाहे वो जॉब हो, चाहे वो रिलेशनशिप में हो, कुछ भी हो ना, वो आपका है अगर तो वो आपका ही मिलेगा। और अगर वो आपका है ही नहीं ना तो फिर चिंता किस बात की, फिर तो कोई बात ही नहीं है आपको चिंता होने, चिंतित होने की, ठीक है ना। और एक एक निश्चित समय होता है, डिवाइन टाइमिंग पे वो आपको सब मिल जाएगा, ठीक है ना। फिर उसके बाद है तीन मंत्र, अच्छी सोच रखिए, अच्छे शब्दों का उपयोग कीजिए और अच्छे कार्य कीजिए। आज नहीं तो कल यही सब आपके जीवन में लौट आएंगे, ठीक है ना। आपको इस परेशान होने की बजाय आपको सिर्फ अपनी एक सोच को अच्छा रखना है, अपने अच्छे अच्छे शब्दों को यूज़ करना है, अच्छे अच्छे कार्य करने हैं, ठीक है ना। उसके साथ क्या होगा ना, आप जो चीज़ें आज करोगे ना, आज आज आपको क्या करना है इस सिचुएशन में, आपको बेसिकली अपने कर्मों को ना अच्छा करना है। हो सकता है पास्ट लाइफ में कुछ गलत हुआ हो, लेकिन अभी के लिए आपको टाइम मिला है, आपको एक सिखाने के लिए, एक लेसन सिखाने के लिए बाबा ने कहा है कि आप अब जो है ना, आज से ही आप अपनी इस सिचुएशन को ठीक करने करना स्टार्ट कर दीजिएगा, ठीक है ना। फिर उसके बाद है तारतम्य, मन शरीर एवं आत्मा में तारतम्य साधिए, यह सभी तत्वों का संतुलन साधने में सहायक होगा। तो आपको यही बोल रहे हैं बाबा, क्या होता है ना, कई बार आप माइंड से कुछ और सोच रहे होते हो, दिल से कुछ और सोच रहे होते हो, और आप और आपकी बॉडी जो है ना वो इतना साथ नहीं दे रही होती है। तो बाबा आपको बोल रहे हैं अगर आप किसी चीज़ के लिए दृढ़ है ना, आपको अगर ये लग रहा है कि मुझे इस सिचुएशन को लेट गो करना है, तो आप उसे बिल्कुल मन से भी वही सोचो, शरीर से भी वही सोचो और आत्मा से भी वही सोचो कि हाँ मुझे इसे छोड़ना है, या आज मुझे ये जॉब करनी है, या आज मुझे ये काम करना ही करना है, ठीक है ना। तो वो तीनों से एक बैलेंस बना के चलो, वो काम में आपको सक्सेस हमेशा मिलेगी, ठीक है ना, और जरूर जरूर मिलेगी। फिर उसके बाद है जीवन उद्देश्य, इस धरती की रखवाली करना तथा प्रकाश कार्य सेवक बनना, यही आपके जीवन का उद्देश्य है। बहुत से लोग कहते हैं ना कि इतना दुख है, इतना दर्द है, हमारे को यही नहीं पता कि हमारी इस जीवन का क्या मोटिव है, ठीक है ना। वो इतने प्रॉब्लम में आ चुके होते हैं, उन्हें नहीं समझ में आता। तो बाबा आपसे यही बोल रहे हैं कि आप दूसरों की रखवाली कीजिए। इस वक्त में आपको दूसरों की रखवाली करना है, दूसरों की हेल्प करना है, और इस टाइम आप अपना मोटिव इसी बात को समझिए, और उससे क्या होगा, आपके आज के कर्म अच्छे होंगे, पिछले कर्म सही होंगे, ठीक है ना। तो उससे ये चीज़ मुझे यही लग रही है कि आप इतने ज़्यादा, बहुत ज़्यादा कल में जी रहे हो, है ना, और अभी आपको उस कल से निकलना है और ये सोचना है अगर मेरा है तो मुझे मिलेगा, मुझे अच्छी सोच रखनी है और मुझे दूसरों की हेल्प करनी है, मन से, तन से और धन से, तीनों तरह से, ठीक है ना। तो गाइज यही थी आपकी रीडिंग जिन्होंने pile number three yellow Buddha select किया था। और अगर आपको मेरी ये रीडिंग पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। और आपको मेरे चैनल का नाम तो पता ही होगा, Hindi tarot deck triple two. Bye bye.